Hello friends, competitive programming सीखने की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले हैं reverse of string. तो बेसिकली हम लोग क्या करने वाले हैं, स्ट्रिंग का रिवर्स करवाएंगे। यदि याद हो तो लास्ट में हमने रिवर्स ऑफ एन एरे वाला प्रोग्राम देखा था, तो सेम कॉन्सेप्ट आपका यहाँ पे है। तो लास्ट में हमने ये प्रोग्राम किया हुआ था, उसमें बेसिकली क्या था, एक एरे था, यहाँ पे हमने इनिशियलाइज किया था। आप चाहो तो यूजर के थ्रू भी डेटा एंटर करवा सकते हो। तो यहाँ पे हमने लूप चलाया हुआ था, I equals to array dot length minus one. यहाँ पे हमने माइनस वन इसलिए किया था क्योंकि इंडेक्सिंग हमेशा वन लेस चलता है। तो सपोज आपका लेंथ सिक्स है तो इंडेक्सिंग जीरो टू फाइव चलेगा, तो इसलिए हमने यहाँ पे माइनस वन किया हुआ था। उसके बाद यहाँ पे हमने लिया हुआ था I greater than equal to zero और यहाँ पे हमने लिया हुआ था आई माइनस माइनस, और यहाँ पे हमने एरे ऑफ आई प्रिंट करवा दिया था। सेम कॉन्सेप्ट हमारा यहाँ पे है, लेकिन यहाँ पे चूंकि हमारा स्ट्रिंग है तो यहाँ पे हमने ले लिया है I am Sanjeet coder. आप चाहो तो कुछ और ले सकते हो। यहाँ पे सेम लूप चलेगा, I equals to string dot length, लेकिन यहाँ पे लेंथ जो होगा वो फंक्शन होगा, ये याद रखिएगा। एरे में क्या था, विदाउट फंक्शन था, लेकिन यहाँ पे इसको एज ए फंक्शन ट्रीट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे सेम चलेगा माइनस वन, फिर यहाँ पे I greater than equals to zero, I minus minus. क्योंकि हम रिवर्स प्रिंट करवा रहे हैं इसलिए ये हमारा रिवर्स चलेगा। और यहाँ पे जब आप प्रिंट करवाओगे तो यहाँ पे होगा आपका string dot charAt. CharAt एक प्री डिफाइंड फंक्शन है जो कि हेल्प करता है आपको कैरेक्टर प्रिंट करवाने का। तो जो भी कैरेक्टर आएगा जिस भी पोजीशन में वो आपका प्रिंट होता चला जाएगा। सपोज यहाँ पे कुछ देर के लिए इसका लेंथ टेन है तो ये कितना चलेगा, जीरो टू नाइन। तो इनिशियल वैल्यू इसका नाइन होगा क्योंकि यहाँ पे हमने लिया हुआ है string dot length minus one. तो यहाँ पे नाइन में क्या आ जाएगा, आर, उसके बाद एट में ई, उसके बाद सेवन में डी। तो इस तरह ये प्रिंट होता चला जाएगा। तो इसको रन भी कर लेते हैं, इसी को यहां से कर लेते हैं कॉपी, यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट कर लेते हैं, राइट क्लिक न्यू क्लास। हमारा जो क्लास नेम होगा वो reverse string होगा, तो यहाँ पे कर लेते हैं reverse string, public static void main finish, यहीं पे कर लेते हैं कंट्रोल we. तो ये हो गया, इसको रन करवाते हैं, रन।
तो देख सकते हो यहाँ पे इसने रिवर्स में प्रिंट करवा दिया। ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे एल हमने नहीं लिया हुआ है, यदि आप एल लोगे तो वो लाइन बाय लाइन प्रिंट करेगा। तो इस तरह आप reverse of string कर सकते हो। तो उम्मीद है यह वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी होगी तो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि जैसे मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you, happy learning.